Amul model हमेशा एक चर्चा का विषय बना रहता है और आए दिनों अगर आप देखो तो जो राज्य सरकारें, स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, वो इस तरह के अमूल मॉडल्स को जो एक कंसेप्ट है जो बहुत पहले ही लाया गया। ओके, कहीं ना कहीं अगर आप अमूल मॉडल की बात करोगे तो इसकी शुरुआत आप हमारे कंट्री के इंडिपेंडेंस के पहले से देखते आते हो। ये अमूल मॉडल क्या है, हमारे जो डिफरेंट स्टेट्स हैं वो किस तरह से अमूल मॉडल को अपनाते हैं, किन चीज़ों को लेकर भारत में जो मिल्क प्रोडक्शन है उसको काफ़ी बड़े लेवल पर आज लाया गया है और पूरे भारत में इवन अमूल मॉडल को अपनाया जा रहा है और काफ़ी हद तक जो सेल्फ रिलायंस है even in the case of dairy industry, उसमें इंडिया को काफ़ी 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 फ़ायदा मिला है। सो, आइए दोस्त, मैं Dr. Ravi Agrahari इन सारी चीज़ों को लेकर आज आप सबका अनअकैडमी पे हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ और हम इन इश्यूज़ को लेके यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। सो, मेरा नाम रवि अग्रहरी है, मैं I have done my P H D I T Delhi. मैं आपको science tech एनवायरनमेंट पढ़ाता हूँ और P H D I T Delhi, research scientist with D S T. I have done eighteen years plus teaching experience, thousand plus selection civil services examinations. I have written some books on science and tech and environment, those published in the on the McGraw-Hill. It's a highly selling book of India right now for science and tech environment. ये मेरा एक टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर आप मेरे पीडीएफ्स और वीडियोस के अपडेट देख सकते हैं। यहाँ पर आप मेरे साथ किसी भी तरह की क्वेरीज के लिए भी जुड़ सकते हैं। ये मेरा अनअकैडमी प्रोफाइल है, recording my all the videos, those live free live classes I am going there. तो मैं यहीं पर आपके साथ जुड़ा होता हूँ और यहाँ पर मेरी क्लासेस आपको मिल जाती हैं। ये मेरा पासकोड है। If you are interested to buy any courses of me या एनी जीएस कोर्सेज, तो you will get the rebates of ten percent in any courses with the name of my code. So इस कोड को यूज़ कीजिए and whatever the benefit you will get it, kindly take it. UPSC के जो कोर्सेज हैं उनका प्राइस हाइक हो रहा है और पीछे दो प्राइजेस हाइक हो चुके हैं और ये जो अगला प्राइस हाइक है वो ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को हो रहा है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को, जहाँ पर जो प्लस कॉम्बो कोर्सेज है अगर आप एक साल से अधिक के सब्सक्रिप्शन के लिए लेते हैं तो prices are three thousand rupees hike और जी एस प्लस का कोर्स अगर आप लेते हैं अकेडमी प्लस का तो two thousand rupees hike in the subscription of one years and above duration of time. ये मेरा पासकोड है, again I repeat, kindly use this passcode and take up benefits. Science and tech में अमूल मॉडल को लेकर हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। अमूल मॉडल की शुरुआत अक्सर में कहाँ से होती है, तो मैंने अभी आपको बोला कि बिफोर इंडिपेंडेंस कहीं ना कहीं अमूल मॉडल की शुरुआत होती है और वो ईयर होता है एक्चुअल में nineteen forty six. Actually in nineteen forty six there has some protest in the Gujarat specially. Okay, in nineteen forty six there have some protest in the Gujarat actually regarding the milk issues. और गुजरात में हमेशा हम बात करें तो मिल्क को बहुत ही इंपॉर्टेंस दिया गया है। तो what about the issues in the milk and all here in nineteen forty six a protest raised, तो उस पर थोड़ी सी बातें करते हैं। असल में होता क्या है कि जो फार्मर्स होते हैं, जो एक्चुअल में मिल्क मैन होते हैं, ओके, uh, उनके साथ कुछ एक्सप्लॉयटेशन होता है, जो मिडिल मैन होते हैं वो उनके मिल्क्स को लेकर they are not giving the proper benefit to them. तो इसको लेकर पूरी तरह से जो फार्मर्स होते हैं, द मिडिल मैन जो होते हैं, दे आर अपोजिंग इट और वो कहीं ना कहीं प्रोटेस्ट करते हैं। और मैं आपको amul model का बैकग्राउंड बता रहा हूँ और वहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ प्रोटेस्ट करते हैं। और ये पूरा का पूरा जो प्रोटेस्ट होता है, जो हमारा फ्रीडम मूवमेंट है 1947 को देश की आज़ादी के लिए जो मूवमेंट था, कुछ ना कुछ ये वहीं से इंस्पायर्ड होता है। उन्हीं चीज़ों को लेकर एक एक छोटे लेवल पर इसकी शुरुआत होती है। लेकिन हाँ, इसकी शुरुआत होती है कहाँ दोस्त? गुजरात से। अब यहाँ बात करते हैं इसका बैकग्राउंड क्या है, इस पूरे के मूवमेंट का बैकग्राउंड क्या है। तो अगर हम amul model की बेसिक कंसेप्ट की बात करें, इसके बैकग्राउंड पर जाते हैं, तो जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, एक्सप्लॉयटेटिव प्रैक्टिसेस हो रहे थे, वहाँ के जो लोकल ट्रेड कार्टेल थे, ओके, जो लोकल लोग थे जो वहाँ पे मतलब जो मिल्क वगैरह को कलेक्ट कर रहे थे फार्मर से, ओके, वो कहीं ना कहीं उसका एक्सप्लॉयटेशन कर रहे थे, फार्मर्स को प्रॉपर बेनिफिट नहीं मिल रहा था, किसी भी तरह का एक कोऑपरेटिव मूवमेंट स्टार्ट नहीं था। ओके, सो यहाँ पर क्या होता है कि जो फार्मर्स होते हैं वो काफ़ी एंग्री होते हैं, प्रोटेस्ट शुरू करते हैं और वो जाके उस समय सरदार वल्लभ भाई पटेल होते हैं, वो काफ़ी पावरफुल उस समय के लीडर होते हैं इंडिया में, तो उनसे जाकर वो मिलते हैं और कहीं ना कहीं सरदार वल्लभ भाई पटेल इन फार्मर्स के अगेंस्ट में मिल्क चलिए सॉरी फार्मर्स और मिल्क मैन के फेवर में कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बातें करते हैं जो काफ़ी हद तक आगे चलकर एक amul model का फॉर्म लेती है और उसको पूरे नेशनल लेवल पे अपनाने अपनाया जाता है। और वो कहते हैं कि भाई देखो, मिडिल मैन से छुटकारा तो पाना होगा क्योंकि बहुत ज़रूरी है। और उसके अलावा वो कहते हैं कि हमें कोऑपरेटिव बनाना होगा और उस कोऑपरेटिव की तरह वो कोऑपरेटिव हमारा होगा जो पूरी तरह से मिल्क के मिल्क को मैनेज करेगा। इससे फ़ायदा क्या होगा कि मिल्क को एक साथ लेना, उसको प्रोक्योर करना फार्मर से, उसकी प्रोसेसिंग करके उसको मार्केट पहुंचाना, उसका एक पूरा का पूरा कंट्रोल जो होगा वो प्रॉपर तरीके से हो पाएगा। ओके, अब इसमें ऐसा क्या था amul model में जिन चीज़ों को आगे अपनाया गया, जैसे ये कोऑपरेटिव्स वगैरह थे जो काफ़ी सक्सेसफुल हुए, वो हम आगे बात करते हैं। देखिए 1946 में जनरली फार्मर्स ने जो बात की, जो काम किया, you people know very well, अब उसमें कोई भी डाउट नहीं है। मिल्क को लेके जो स्ट्राइक होता है, यहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल से जो इंस्पायर होती हैं जो चीज़ें, वो आगे चलकर मोरारजी देसाई और त्रिभुवन दास पटेल तक पहुँचती हैं। वो लोग इस कोऑपरेटिव्स को बनाने की बात करते हैं 1946 में। इस तरह की बातें होती हैं, सब कुछ सरदार पटेल इनके बैकग्राउंड्स में होते हैं, या मेन लीडर कह लो तो बैकग्राउंड में सारा इनिशिएटिव सरदार पटेल का है। लेटर ऑन मोरारजी देसाई और त्रिभुवन दास के साथ मिलकर कोऑपरेटिव की शुरुआत होती है और पहला कोऑपरेटिव जो इंडिया में बनता है उसकी उसका आप नाम देख सकते हैं, गुजरात में ही स्टार्ट होगा, जो कि Kaira district cooperative milk producer union limited के नाम से शुरुआत होता है। और यही कोऑपरेटिव जो शुरुआत होती है, करीब दो विलेज आपस में आते हैं, दो विलेज की कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती हैं इनमें, जहां पर लगभग 247 लीटर को लेकर एक मिल्क को मैनेज करने की कोशिश की जाती है। और वही Kaira district cooperative milk dairy society आज जाकर पूरे भारत में क्या पूरी दुनिया में वही अमूल, अमूल डेयरी, अमूल अमूल पैसा वसूल करके जो एडवर्टाइजमेंट आप सुनते हो वो अमूल डेयरी के नाम से आता है। तो ये एक छोटा सा पूरा बैकग्राउंड रहा अमूल डेयरी की ओरिजिन कैसे हुई, कहाँ से इस चीज़ को लेकर शुरुआत हुई। 1946 में जाकर और किस तरीके से सरदार वल्लभ भाई पटेल later on later on the other initiatives has been brought, you people very clear. अब कहानी को थोड़ा और बढ़ाते हैं और हम कहते हैं कि अब अमूल को, अमूल डेयरी की जो शुरुआत होती है इसको कहीं ना कहीं बूस्टअप करने की ज़रूरत होती है। अभी जो अमूल डेयरी की शुरुआत होती है कि स्मॉल लेवल पर होता है, that Kerala district cooperative milk producers union limited बनता है, those try to regulate entire the dairies. अब इसको और स्ट्रेंथ देने के लिए, इसको और मजबूती देने के लिए त्रिभुवन दास पटेल आते हैं, एक फाउंडर चेयरमैन बनते हैं इसको पूरा मैनेज करने के लिए। बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से आगे चलकर डॉक्टर वर्गीस कुरियन, जिसको फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन भी कहते हैं, वो पूरी तरह से डेयरी को 1950 तक और ऊपर ले जाने की कोशिश करते हैं। वर्गीस कुरियन के बारे में आपको बता दूं, इनका बर्थ जो होता है 26 नवंबर 1921 को होता है। केरला में एक जगह होता है कोचिकोडे, ही बॉर्न फ्रॉम इट, और उनकी डेथ 2012 में होती है। आप 26 नवंबर 1921 से लेकर अगर आप 2021 की बात करें, ओके, 2021 की बात करें, नवंबर 2021 की बात करें, today is the December where I am making my video, तो इनकी जन्म के लगभग 100 ईयर्स पूरे हो जाते हैं। इसलिए इस साल काफ़ी आर्टिकल आप देखो तो वर्गीस कुरियन पर रहता है, and this is very very important. So that is the reason Amul model is important and brought this this Amul model in the current affair issues for 2022। So 2022 में Amul model is the important one, you people remember. Okay, अब आगे बढ़ते हैं, amul model को कैसे मैनेज किया जाए, इस चीज़ को कैसे लाया गया, तो आपको बताऊं पूरा amul model को 3 लेवल पर स्ट्रक्चर्ड किया गया। सो 3 लेवल ऑफ प्लेटफॉर्म्स हैं जिससे अमूल मॉडल्स को सक्सेस करने की कोशिश की गई। अब होता क्या है, विलेज लेवल पे एक डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटी वर्क करती है। वो क्या करती है, जो फार्मर्स होते हैं उनसे पूरा का पूरा पूरा का पूरा मिल्क होती है कलेक्ट करती है। उसको कलेक्ट करके उसका मैनेजमेंट करके उसे कहाँ तक उसके अंदर वो डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटी के विलेज लेवल पे जो बनती है किसके अंदर काम करती है, मिल्क यूनियन जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है उसके अंदर काम करता है। और जो डिस्ट्रिक्ट लेवल का मिल्क यूनियन है वो कंट्रोल करता है member unions of the state level के अंदर। वो कंट्रोल होता है member union of the state level के अंदर। ये एक हायरार्की है amul model में जो कि थ्री थर्ड ट्रायल लेवल का पूरा कंट्रोल होता है। और आपको बताऊँ, स्टेट अथॉरिटी ही चलकर पूरा का पूरा स्टेट में पूरा पूरा मिल्क डिस्ट्रीब्यूशन को मैनेज करती है। कहीं ऐसा ना हो किसी स्टेट के किसी डिस्ट्रिक्ट में मिल्क की वो मिल्क मिल्क जो है वो पूरा ही नहीं हो रहा, मिल्क वहाँ पहुँच ही नहीं रहा। ओके, और milk how much it is important for everyone, आप सब जानते हैं, फ्रॉम मॉर्निंग में चाय से लेकर रात को दूध पीने तक लेकर। ओके, आपके घरों में ये चीज़ें चल रही होंगी। एंड इवन अगर आपके घर में बच्चे हैं तो उनके लिए मिल्क, और बूढ़े हैं बुजुर्ग हैं तो उनके लिए भी how much the milk is important everybody know. Okay, तो ये एक मिल्क है, मिल्क की ज़रूरत है। अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ कि amul model में पूरा का पूरा मैनेज कैसे किया जा रहा है, how entire things are going to manage in the case of Amul model. तो यहाँ आपको एक फार्मर दिख रहा है जो अमूल को, यहाँ देखो ये मिल्क लेता हुआ दिख रहा है, एक फार्मर जो क्या कर रहा है, एक मिल्क मैन है जो मिल्क को प्रोड्यूस कर रहा है। उस मिल्क को ले जाकर हम एक विलेज डेयरी कोऑपरेटिव में ले जाते हैं, वहाँ पे उस मिल्क का कलेक्शन किया जाता है। उनका एक पेमेंट होता है, जैसे एक हफ्ते में या विद इन टू डेज या विद इन वन डेज, उसके हिसाब से उनका पेमेंट उनको मिल्क प्रोड्यूसर्स को एवरी डे या वन वीक के हिसाब से दे दिया जाता है।
ये विलेज लेवल पे जो कोऑपरेटिव्स होती हैं, जो ग्रुप बना हुआ है, जो का-, काम करते हैं, वो वहाँ से होकर डिस्ट्रिक्ट मिल्क कोऑपरेटिव यूनियंस को ले जाते हैं। वहाँ से होकर वो state cooperative milk marketing federation के पास पहुँचता है और वहाँ पूरी पैकेजिंग वैकेजिंग होकर वो दुकानों पर या ये कह लो कंज्यूमर्स के पास पहुँचता है, दुकानों पर रखकर, और कंज्यूमर फिर जाके, ये देखो यहाँ पे मदर डेयरी की फोटो दिख रही है, इसका बिल्कुल मतलब नहीं है कि I am doing the advertisement of Mother Dairy, इस पिक्चर में आपको ऐसा दिख रहा है। फिर वो आउटलेट्स पर जाकर और कंज्यूमर जाके वहाँ से खरीदता है। तो एक हायरार्की है, एक लेवल है जिसके थ्रू होकर मिल्क आपके घरों तक पहुंचता है। amul model को यहाँ पर थोड़ा बहुत ही डिटेल तरीके से समझाने की कोशिश किया है। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मिल्क प्रोड्यूसर्स जो होते हैं वो मिल्क को प्रोड्यूस करते हैं, मिल्किंग करते हैं, मिल्क निकालते हैं किसी काउ बफेलो से, फिर उसको कैरी करते हैं मिल्क को विलेज लेवल पे। इतना ही काम होता है। वो पहुंचता है प्राइमरी मिल्क प्रोड्यूसर के पास, जो एक कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है, जो मिल्क को कलेक्ट करके उसकी वेट, उसकी ग्रेडिंग करता है कि मिल्क जो है उसकी क्वालिटी क्या है। फिर वहाँ से होकर वो डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव मिल्क प्रोड्यूसर्स के पास पहुँचता है। वहाँ पर मिल्क की प्लानिंग की जाती है, मिल्क को क्या करना है, उसकी प्रोसेसिंग की जाती है, उसको किस तरीके से मिल्क को करना है और क्या पैकेजिंग करनी है। और फिर वहाँ से स्टेट कोऑपरेटिव मिल्क क्या करता है, उस मिल्क को डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव मिल से लेकर स्टेट कोऑपरेटिव मिल उसकी मार्केटिंग करता है और उसका डिस्ट्रीब्यूशन करता है। वही मदर डेयरी जो मैं आपको दिखा रहा था, और वही फिर पहुंच जाता है कंज्यूमर के हाथ में। अब उनका कैसे रेगुलेटमेंट होता है, कैसे पेमेंट होता है, वो यहाँ राइट साइड मैंने समझाने की कोशिश की है। यहाँ मैंने दिखाया जैसे कि मिल्क प्रोड्यूसर्स जो होते हैं वो लगभग, अ, ट्वाइस अ डे उनको पेमेंट मिल जाता है या फिफ्टीन डेज़ में मिल जाता है। अ, कभी एवरी टेन डेज़ में जो प्राइमरी मिल्क प्रोड्यूसर्स होते हैं कोऑपरेटिव्स, उनको पेमेंट डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव से आ जाता है। स्टेट कोऑपरेटिव से रेगुलर बेसिस पर डिस्ट्रिक्ट को पेमेंट आ रहा होता है। और कंज्यूमर जो होता है स्टेट कोऑपरेटिव्स के जो आउटलेट्स होते हैं वहाँ कैश के बेसिस पर पेमेंट लेते हैं। एक, एक मॉडल है amul model, किस तरीके से आप देख रहे हो, बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से मिल्क डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। ओके, अब बात करते हैं कि amul model का इतना सिग्निफिकेंस क्यों है। ओके, इतना सिग्निफिकेंस क्यों है? तो सबसे बड़ी बात बताऊं, amul model को अब चाहे आप सांची हो मध्य प्रदेश में, चाहे सुधा हो, चाहे सरस, सुधा जैसे आप बिहार में देख सकते हैं, सरस जैसे आप राजस्थान में देख सकते हैं, जितने भी आप देखते हैं दोस्त, जितने भी देखते हैं, सब के सब इस amul model को अपनाते हैं। ओके, और अपने लेवल पर अपना अपना ब्रांड लगा देते हैं और they are distributing the milk and milk excess, okay, जो होता है that reach to every one household. So आप सब अपने घरों तक उस मिल्क को यूज़ कर लेते हैं। सिग्निफिकेंस amul model का क्या है, अगर इस पर आप बात करोगे तो एक लिंकेज देता है मिल्क प्रोड्यूसर से लेकर ओके कंज्यूमर्स तक, और पूरी तरह से मिल्क प्रोड्यूसर से कंज्यूमर्स तक आसानी से मिल्क डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है और मिडिल मैन को पूरी तरह से बीच से हटा दिया जाता है। और यहाँ पर आपको बताऊँ कि फार्मर से जो मिल्क को लिया जाता है उसका प्रोक्योरमेंट, उसकी प्रोसेसिंग एंड मार्केटिंग जो होती है बहुत ही कंट्रोल तरीके से होता है। कहीं ऐसा नहीं होता कि अभी मैंने आपको बोला था कि किसी स्टेट की किसी एरिया से मिल्क की पहुँच हो चुकी है, बाकी जगहों पर नहीं हो रही। पूरा का पूरा सिस्टम जो होता है एक प्रोफेशनल मैनेजमेंट होता है।
बहुत ही टाइम पीरियड में पेमेंट होता है, चीज़ें प्रोसेसर के आगे ले जा जाती हैं, उनकी मार्केटिंग होती है, उनकी प्रोसेसिंग होती है। तो everything is on the professional management, जहाँ मिल्क ख़राब भी नहीं होता, उसकी क्वालिटी वाइज उस मिल्क को उस ज़रूरतमंद तक पहुँचाया जाता है। अब यहाँ पर आपको बताऊँ कि amul model के सक्सेस होने के पीछे एक्चुअल में यहाँ पे बताऊँ तो मेन जो फैक्टर्स हैं, these are the four main factor जो कि amul model को सक्सेस होने के लिए बोले जाते हैं। एक तो डेयरी, अ, फार्मर का अपना डेयरी होता है, वो फार्मर का जो डेयरी होता है, पहला फ़ायदा देखो यहाँ पर मॉडल में फार्मर की अपनी डेयरी होने लगती है, वो वहाँ पर उस गाँव में उस विलेज सोसाइटी में जो कोऑपरेटिव वगैरह है वो एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होता है जो, अ, विलेज सोसाइटीज़ और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करता है, इस फार्मर्स के मिल्क को लेकर उसके मैनेजमेंट का काम करता है। लेटर ऑन जो, जो यहाँ पर आपको देखो मिल्क को, मिल्क को जो प्रोफेशनल एम्प्लॉइज़ होते हैं उनके द्वारा मिल्क को ऑपरेट किया जाता है एक बिजनेस के फॉर्म में। और दूसरा जो कोऑपरेटिव्स जो होते हैं जो किसी रूरल एरियाज में वगैरह में काम करते हैं, बहुत ही सेंसिटिव होते हैं। सेंसिटिव का मतलब होता है कि ये पूरी तरह से ध्यान रखते हैं कि किसी फार्मर को किस तरह की आवश्यकता है, उनकी क्या ज़रूरत है, उसके हिसाब से वो मिल्क और उसकी प्राइसेस वगैरह को डिसाइड करते हैं, जिससे the farmers is not going to cheated by middle man, that you have seen earlier in the case of it, जिसके अगेंस्ट में यहाँ पे प्रोटेस्ट होता है, उन चीज़ों को यहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश की जाती है। यहीं पर आपको मैं एक चीज़ और बताऊंगा, एक्चुअल में जब लाल बहादुर शास्त्री, जब लाल बहादुर शास्त्री आपको बताऊं, जब लाल बहादुर शास्त्री प्राइम मिनिस्टर होते हैं तो वो इसी तरह के अप्रोच को जो हम लोग अभी नेश-, अभी जो amul model को देख रहे हैं उसको अपनाने की बात करते हैं, और उसी बेसिस पर वो भारत में नेशनल डेयरी डेवलपमेंट पॉलिसी लाते हैं। इस नेशनल डेयरी डेवलपमेंट पॉलिसी को लाने, ला, जो लाया जाता है ये पूरी तरह से दोस्त amul model पर बेस्ड होता है। इसके अंतर्गत होता क्या है कि नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड बनाया जाता है, और ये पूरी तरह से जो भारत में नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड बनाया जाता है वो amul model का ही रेप्लिका होता है। वो amul model जो 1946 के बाद जाकर ओरिजिन हुआ, नाइनटीन सिक्सटीज़ वगैरह सेवेंटीज़ में आके बहुत पॉपुलर हुआ, वही amul model की रेप्लिका जो है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के रूप में देखा जाता है। आगे चलकर आपको बताऊं तो डॉक्टर जो कुरियन होते हैं वो उस बोर्ड के चेयरमैन भी होते हैं, वो चेयरमैन थे, और उन्हीं के इंस्ट्रक्शन के अंदर पूरी कंट्री में आपको बताऊं तो इस पूरे के पूरे नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के द्वारा जो पूरी तरह से amul model बेस्ड था दूध की सप्लाई की जाती है and milk reach everyone the proper way, कहीं भी कमी नहीं होने पाती, प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन होता है, प्रॉपर मार्केटिंग होती है। और सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे फार्मर्स हमेशा फ़ायदा नहीं पाते हैं बिचौलियों की मदद से, उनको प्रॉपर बेनिफिट मिलता है। और जो कोऑपरेटिव की मैंने बात बोली, यहाँ पर सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि कोऑपरेटिव बहुत ही सेंसिटिव रोल प्ले करता है फार्मर के साथ। ओके, अब बात करते हैं ऑपरेशन फ्लड पर। देखो दोस्त, ऑपरेशन फ्लड एक्चुअल में जो है नाइनटीन सेवेंटीज़ के आसपास आता है, काफ़ी पॉपुलर होता है, और आपको बताऊं तो इंडिया को सेल्फ डिपेंडेंट बना देता है मिल्क प्रोडक्शंस में। आप लोगों ने सबने सुना होगा कि इंडिया में जो वाइट रेवोल्यूशन आता है वो मिल्क, मिल्क में सेल्फ डिपेंडेंसी के लिए लाया जाता है। एक और आपने रिवोल्यूशन सुना होगा इंडिया में जो कि बहुत पॉपुलर होता है, this is called as a green revolution.
This is called as the green revolution. Green revolution में एक्चुअल में एग्रीकल्चर सेक्टर में आता है और करीब थ्री टाइम से ज़्यादा ग्रोथ देखा जाता है। लेकिन वहीं पर अगर हम वाइट रेवोल्यूशन की बात करें तो वाइट रेवोल्यूशन करीब टेन टाइम से ज़्यादा ग्रोथ करता है। तो अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, ये बताओ कि ग्रीन रेवोल्यूशन में जो एग्रीकल्चर सेक्टर में जितना ग्रोथ हुआ, वहीं पर अगर मैं वाइट रेवोल्यूशन की बात करूं तो टेन टाइम्स यहाँ पर ज़्यादा है। यानी कहने का मतलब है वाइट रेवोल्यूशन ग्रीन रेवोल्यूशन से मल्टीपल टाइम्स ज़्यादा सक्सेस है। लेकिन पॉपुलैरिटी में ग्रीन रेवोल्यूशन ज़्यादा पॉपुलर है, अक्सर लोगों की जुबान पे ग्रीन रेवोल्यूशन आता है, वाइट रेवोल्यूशन नहीं। लेकिन मैं आज आपको बता रहा हूँ वाइट रेवोल्यूशन ग्रीन रेवोल्यूशन से अगर कोई कंपैरिजन पूछे तो याद रखना वाइट रेवोल्यूशन ग्रीन रेवोल्यूशन का मल्टीपल टाइम ज़्यादा सक्सेस है। यहाँ पर आप देखिए मिल्क का प्रोडक्शन टेन टाइम से ज़्यादा इंडिया में देखा जाता है। और पूरी तरह से आपके बताऊं तो डेयरी इंडस्ट्री पूरी तरह से एक सस्टेन इंडस्ट्री बन जाती है, इकोनॉमिकली वायबल हो जाता है, एक एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है, फार्मर को काफ़ी बेनिफिट मिल जाता है। इस पूरी तरीके से ऑपरेशन फ्लड एक तरह से क्रांति होती है भारत में और मिल्क को सेल्फ डिपेंडेंट, मिल्क, मिल्क के बेसिस पर इंडिया को सेल्फ डिपेंडेंस बनाया जाता है। ये पूरा का पूरा कंसेप्ट था जो मैंने आपको करा दिया। लास्ट में वीडियो में मैं आपको बता दूं कि ये फ्री टेस्ट सीरीजेस हैं जो आपको अनअकैडमी दे रहा है। UPSC CSE के लिए डिफरेंट तरह की चीज़ें हैं, अगर आप इसमें से कुछ भी लेना चाहते हैं तो आप ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा पासकोड यूज़ कीजिए, जो भी आपको कंसेशन चाहिए वो आप ले सकते हैं। और यहाँ लास्ट में चलते चलते वीडियो समाप्त करने के पहले मैं आपको बता दूँ कि science and tech का कोर्स लॉन्च हो चुका है। ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से मैं आप सबके साथ मिलने वाला हूँ अपने कोर्स के साथ, और टाइमिंग है दोस्त बारह बजे, बारह बजे नून में आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको science and tech की सारी classes from the beginning start कर रहा हूँ। तो फ्रॉम द बिगनिंग दो science and technology class I am going to start, you people connect with me. अभी तक आप मुझे फेस टू फेस में सुनते थे, बहुत अच्छा रिस्पांस आपने दिया मुझे। अट्ठारह सालों में हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने मुझे सिलेक्शन दिया। It's I am so sweet of you people guys. अब टाइम आ गया है ऑनलाइन में आपके साथ लाइव जुड़ने का। मेरा कोड है रवि UPSC, इनरोल करते समय इसको ज़रूर यूज़ कीजिए। अगर आपको कंसेशन मिलता है तो उसे लीजिए। ये UPSC कोर्सेज हैं जो पीछे का कोर्स फिफ्टीन दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है, चलना शुरू हो चुका है, जहां बेसिक टू एडवांस लेवल पर एनसीईआरटी से प्रारंभ हुआ है। अगला बैच जो ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, इट्स इंटायर कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज जो UPSC CSE के लिए है two thousand twenty two, two thousand twenty three के लिए। ये बहुत ही एक्सपीरियंस फैकल्टीज़ हैं, काफ़ी पॉपुलर्स हैं। You people are watching these all the people from long years. ये, ये, अ, अनअकैडमी का कोर्स है, एक आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है जो मैं आप सबको बताऊंगा। अगर कोर्स लेना है दोस्त तो बेस्ट लो आइकॉनिक कोर्स। चार पैसे पाँच पैसे बचाने के चक्कर में कुछ कमी मत रख लो। ये मैं हमेशा बोलता हूँ कि टीचर, लॉयर और डॉक्टर हमेशा ज़िंदगी में बेस्ट रखना, पैसे वैसे में ज़्यादा वो कंप्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन कुछ उसी तरह का ही, अ, कोर्स है जहाँ पर आपको एक मेंटरशिप मिलती है, एक शख्स आपको दिया जाता है, आपकी प्लॉटिंग करता है, आपको हेल्प करता है क्वेश्चन आंसर सेशन में। साथ ही साथ अगर आपको कोई लोन चाहिए, किसी तरह की फाइनेंशियल क्रंच है, कोविड में काफ़ी लोगों के साथ समस्या रही है, तो यहाँ पर आप जीरो परसेंट ई एम आई पर लोन भी ले सकते हैं। ये सब्सक्रिप्शंस हैं जो अलग-अलग रेट, अलग-अलग प्राइसेस दे सकते हैं। प्लस के सब्सक्रिप्शन और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन दोनों ही स्क्रीन पे हैं। और जो पासकोड है वो Ravi UPSC, use it and get your discounts whatever you want.
Not only for the general studies, optional subjects के लिए भी ये है। पासकोड आपके सामने रवि UPSC लिखा हुआ है। और लास्ट दोस्त, ये लास्ट ये Telegram channel connect with me Ravi UPSC underscore Unacademy. ये अनअकैडमी का यूट्यूब प्लेटफॉर्म है, सॉरी अनअकैडमी का मेरा प्लेटफॉर्म है जहाँ मेरे वीडियोस अपलोड होते हैं। बहुत सारे वीडियोस मैं लाइव आकर लेता रहता हूँ। मेरा कोड है goes Ravi UPSC. Stay tune with me on you on Unacademy. और जाते जाते मुझे सब्सक्राइब करना, मुझे लाइक करना, मुझे शेयर करना मत भूलेगा। और मेरे पीडीएफ को आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। तो चलिए दोस्त, अपना ख्याल रखिए, अगले दिन आपके साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें और मस्त रहें। Have a good day, bye.